हलो फ्रेंज, दिल्ली वाली बार्वी में आप सभी का स्वागत है जैसा कि आप जानते हैं ये है सपना का घर अरे नहीं नहीं, ये सपना का घर नहीं है ये तो बच्चों का स्कूल है अब रोज-रोज सपना का घर देखोगे क्या आओ आज कुछ नया देखते है लगता है आज स्कूल में कुछ खास होने वाला है अरे बच्चे अभी तक क्यों नहीं आए मैंने सारी तयारिया कर दी है पता नहीं बच्चे कब आएंगे और फिर यहां बच्चों की बस आने लगती है अरे लगता है हम लेट हो गए है हाँ तो जल्दी पहुँच के क्या करना है कौन सी स्कूल में जिलेवी मिल जाएगी और यह रोज रोज की बोरिंग पढ़ाई और फिर एक एक करके सारे बच्चे उतरने लगते हैं अरे यह सक क्या है मुझे लगता है जिस स्कूल में पढ़ाई नहीं होगी वो दिखो कितने सारे कलर्स, पेंट, ब्रस सब रखा हुआ है क्या सच में अज पढ़ाई नहीं होगी बले बले, शावा शावा, बले बले अरे रोहन ज्यादा खुश मत हो यह देख अरे यह क्या है लिखेंगी और पूछेंगी कि बताओ, दोनों नंबर को प्लस करके कितना अंसर आएगा कहां फस गए यार यह मैट्स तो मेरी समझ में ही नहीं आता अरे रोहन, चलना कोई बहाना बना के घर चलते हैं नहीं तो इतने सारे मैट्स की कोईशन सॉल्व करने पड़ेंगी तब ही वहाँ पर चिक्की आती है अरे तुम दोनों उल्लू हो क्या उपर पढ़ोना क्या लिखा है हां कलर मिक्सिंग गेम वाउ, यह मैट्स नहीं है हां, यह तो एक गेम है वाउ, बहुत मजाएगा फिर तो अरे बच्चों, तुम सब वही खड़े रहोगे कि इधर भी आओगे गुड मॉर्णी मैम गुड मॉर्णी बच्चों मैम, यह सब क्या हो रहा है आज हम क्लासरूम में नहीं जाएंगी क्या नहीं बच्चों, आज क्लासरूम में नहीं जाना है आज बाहर गार्डन में ही रहना है आज यहां कलर मिक्सिंग गेम होने वाला है चलो, सारे बच्चे यहां पर बैट जाओ वाउ, अज तो बहुत मजा आने वाला है अज तो पढ़ाई भी नहीं करनी है आज तो हम कलर मिक्सिंग गेम खेलेंगे चलो, सबसे पहले मैं सारे कलर्स निकाल देती हूँ सबसे पहले रेट कलर निकाल देती हूँ ओके मैम यह देखो, रेट कलर आगया अब इसे यहां डाल देती हूँ वाउ, किता प्यारा कलर है ना अब इसमें येलो भिर लेती हूँ ये देखो इसको यहाँ डाल देती हूँ वाउ इसमें फ्लू कलर इसको यहाँ डाल देती हूँ कितना अच्छा लग रहा है न अरे बबल्स बन रहा है ये रहाद ग्रीन कलर उपिसे डालती हूँ यहाँ वो देखो, ब्लैक कलर हाँ, इसमें ब्लैक कलर इसे डाल देती हूँ, यहाँ यह रहाँ वाइट कलर इसे डाल देती हूँ, यहाँ मैम, यहाँ हम कौन सा कलर डालेंगे? नहीं बेटा, यहाँ हम कोई भी कलर नहीं डालेंगे यहां मैं तुम्हें एक नया कलर बना के दिखाऊंगी क्या? नया कलर वो कैसे? वो ऐसे चलो हम देखते हैं कि ब्लैक को वाइट के साथ मिक्स करने पर कौन सा नया कलर बनता है? हाँ हाँ दिखाईए न मैं पहले हम इसमें थोड़ा सा ब्लैक डालेंगे हाँ इसके बाद हम इसमें वाइट डालेंगे अरे चलो देखते हैं कैसा कलर बनता है? हाँ मिक्स होगा तो पता नहीं कैसा कलर बन जाएगा अरे देखो कैसे कलर चेंज हो रहा है? कितना अच्छा लग रहा है ना इसमें मिक्स हो रहा है तो तो ग्रे कलर बन गया वाओ ये तो एकदम नया कलर बन गया हाँ देखा बच्चो चलो एक और ट्राइ करتي हैं बुलओ को ग्रेंनों के साथ मिलाकर देखते हैं म Lebens कन निक्या इपना कौन सा कलर बन के तयार होगा चलो देखते हैं कौन सा कलर बनता है अरी ये तो कलर चेंज होता जा रहा है दिखो अरी कैसे डार्क होता जा रहा है न ये तो लगता है ब्राउन कलर बन गया अरी हाँ ये तो कॉफी ब्राउन हो गया वाउ कितना अचा कलर चेंज हो गया निसका, मैम, ऐसे तो हम कितने भी कलर बना सकते हैं, हाँ और यही क्वेशन तुम्हें यहाँ पर सॉल्व करना है, अगर तुम यहाँ पर रेड लेते हो, और यहाँ पर वाइट, तो दोनों को मिला कर यहाँ का कौन का श्रूलर बनेगा, अरे ये तो बहुत मज़ तार, ये मैं ने रेड लिया और यहां से वाइड लिया और दोनों को मिक्स करने पर देखते हैं कौन सा कलर बनता है अरे वाओ अरे वाओ यह तो पिंक बन गया वाव ये तो pink color बन गया मैं ये देखो मैंने नए color बना दिया वाव चिकी तुम्हें कितना अच्छा color बनाया है कितना प्यारा color नहीं तो मेरे favorite color है दोनों ब्रस एक साथ होने के बाद पानी भी pink color का हो गया मैं अब मैं try करो हाँ बटा मैं सबसे पहली yellow लूँगी यहाँ पर yellow color लगाती हूं मैं पहले yellow plus अब red लेती हूं red is equal to करके देखती हूं mix करके देखती हूं क्यों सा color बनता है अरे सोना ये तो orange color बन रहे है क्या सच में अरे हाँ मैंने तो orange color बना दिया वाँ कितना प्यारा लग रहे है कितना प्यारा लग रहे है मेरा orange color ये तो मेरा favorite color है ये देखो मेरा पानी भी orange color चलो रूहाँ अब तूम करो हाँ हाँ मैं अभी करता हूं मैं mix करूंगा blue plus yellow yellow अरे ये क्या निला दबटा पिला सूट कर रहा है चलो दोनों को mix करके देखता हूं मैंने ये blue ले लिया अब blue ले लेता हूं दोनों को mix करता हूं चलो देखते हैं कौन सा color बनता है अरे वाँ ये तो green बन गया वाँ कितना प्यारा green देखो सचमी रोवर ने तो green बना दिया वाँ क्या color बनाया है मैंने सबसे प्यारा मेरा ही color है ये देखो मेरा पानी भी green हो गया मैं तुमसे अच्छा color बना के दिखाऊंगा देख ले ना मैं पहले white लोगा और इसको blue के साथ mix करूंगा देखना कौन सा color बनता है white plus blue is equal to white अब mix करता हूं देखता हूं कौन सा color बनेगा अरे ये कौन सा color बन रहा है अरे मुझे लगता ये sky blue बन गया हाँ light blue sky blue कितना प्यारा है मेरा आसमानी color ये देखो मेरा पानी भी sky blue हो गया वाँ मैं अब मेरी बारी मैं लूँगी पहले black और इसमें और इसमें मिक्स करूंगी मैं red color मैं mix करूंगी मता नहीं कौन सा color बनेगा देखते हैं चलू अरे मुझे लगता ये maroon color बन रहा है हाँ हाँ maroon color वाँ कितना प्यारा color बन रहा है न वाँ कितना प्यारा color है अब मैं पानी में डुबा के देखती हूं वाँ ये देखो सच में maroon color बन गया न कितना प्यारा color बन गया न अब मैं करूंगी मैं पहले लूँगी green अब मैं इसमें कौन सा color mix करूं अरे मिंकी yellow करके देख हाँ yellow करती हूं पहले यहां पे लगा लो हाँ अब दुनों के mix करूंगी green ले लिया अब इसमें yellow mix करूंगी देखती हूं कौन सा color बन के तयार होता है अरे वाँ ये तो parrot color बन गया अरे हाँ सच में मिंकी तुम्हारा तो बहुत प्यारा color बन आ ये तो parrot color बन के तयार हो गया वाँ light green ये तो सच में parrot color लग रहा है तोते का color अब मैं अपने ब्रस्त हो के दिखाती हूं वाँ दो गलर कैसे mix हो रहा है देखो देखो कैसे light green बन गया वाँ वाँ बच्चो तुम सबने बहुत ही अच्छक किया हलो फ्रेंज दिल्ली वाली बार्वी में आप सभी का स्वागत है दोस्तों पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि बच्चों ने color making activity की थी तो आईए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है अरे आज तो मज़ा ही आ गया कितने सारे नैने colors बनाए हमने हाँ कास ये सब स्कूल में रोज-रोज होता तो हम boring पढ़ाई से बच जाते हैं अरे लेकिन क्या फायदा अब तो color making activity खतम भी हो गई अब तो हमें पढ़ाई करनी ही पढ़ेगी हाँ आज तो science का period है पदा नहीं science में मैम कौन सा formula पढ़ाने वाली है हाँ ये magnesium potassium तो मेरी समझ के बाहर है मैम आज हम science में क्या पढ़ने वाले हैं अरे क्या पढ़ेंगे वो ही potassium magnesium का formula याद कराएंगी मैम बच्चों आज science में कोई explanation और return work नहीं होगा तो फिर क्या होगा मैम आज हम science में experiment करेंगे क्या experiment इसका मतलब कुछ याद नहीं करना पड़ेगा बले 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 मैम लेकिन हम कौन सा experiment करेंगे बच्चों आज हम lab में chemical reaction देखेंगे ये देखो इतने सारे जार रखे हुए हैं यहाँ पर अरे लगता है कुछ तो मज़िदार होने वाला है चलो बच्चों तुम सब यहाँ आ जाओ और अपने अपने जार के पास खड़े हो जाओ मैम हम सब आ गए अपने जार के पास चलो अच्छा है एक दिन तो पढ़ाई से छुटकारा मिला अगर यह सब रोज होता तो मैं कभी छुट्टी नहीं मारता हूँ तो चलो बच्चों हम एक्सपेरिमेंट शुरू करते हैं इस जग में जो पानी है उसे अपने अपने जार में भर लो तुम सब अरे वाल यह तो बड़ा मज़दार है पहले मैं पानी डालूँगा बहुत मज़ाने वाला है अज कुछ तुम मज़दार होने वाला है मैं इतना ठीक है हाँ बेटा थोड़ा और भर लो हाँ अब ठीक है अब मैं भरूँगा मैं भी उतना ही भड़ लेता हूँ अब मैं भरूँगी अरे मेरी बारी कब आएगी मैं तो सबसे लाज में खड़ी हूँ आएगी आएगी तुमारी बारी भी आएगी अब मैं भरूँगी येस अरे चिक्के मुझे भी देना मैं भी भरूँगी हाँ हाँ दे रही हूँ दे रही हूँ ये ले हाँ मैं भी बरूँगी वाउ अब मेरी पारी वाउ तो बच्चो जार में सबने बराबर पानी भर लिया है येस मैं तो चलो तुम सबने जो कलर कल बनाया था वो ही कलर इस पानी में भी बनाओ चलो विक्की पहले तुम बनाओ Sky blue बनाने के लिए पहले white plus blue अब मैं कर के देखता हूँ पहले मैं white लेता हूँ अब इसको पानी में डालता हूँ वाव! कितना सुंदर color बन रहा है ना वाव! देखो ऐसा लग रहे है जैसे smoke फैल रहे है धुआ धुआ सा कितना सुंदर लग रहा है ना अब मेरे पानी का कलर तो वाइट हो गया अब मैं इसमें मिलाओंगा ब्लू कलर इसको भी पानी में टाल देता हूँ अब देखना क्या होगा वाव ये देखो कलर कैसे चींज हो रहा है देखो कैसे चींज हो गया ये देखो मेरा पानी कितना सुन्दर स्काई ब्लू बन गया वा बेटा तुमने तो बहुत अच्छा बनाया चलो रुहान अब तुम्हारी बारी ओके मैम अरे मैंने कौन सा कलर बनाया था हाँ मैंने ब्लू प्लस येलो इस इक्वल टो ग्रीन बनाया था अब मैं यहाँ भी बनाऊंगा पहले मैं लूँगा ब्लू फिर इसे पानी में डालूँगा ये देखना वाव ये देखो कैसे घुल रहा है पानी में मेरा कलर वाव ठम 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 वाव ये देखो होली आ गई होली ये अब मैं ये लो लूँगा अब डालता हू मैं ऐसे पानी के अंदर देखते क्या होता है चलो mix हो जा हो जा हो जा यह जादू हो रहा है और यह हो गया मेरा पानी green color का अरे वाट कितना प्यारा लग रहा है यह तो juice की तरह हाँ करेले का juice लग रहा है तुचिप कर विक्की अरे मेरी बारी कब आएगी मेरी बारी कब आएगी मैं तो बहुत excited हो करने के लिए हाँ सोना अब तुम्हारी ही बारी है अरे मैंने कौन सा color बनाया था हाँ yellow plus red is equal to orange बनाया था अब मैं इसमें बनाऊंगी पहले मैं लूँगी yellow अब इसे पानी में डालोंगी देखना क्या होगा अरे वाउ अरे वाउ देखो देखो क्या हो रहा है ये देखो मेरी पेली होली वाउ वाउ ये तो lemon juice लग रहा है मन कर रहा है मैं तो पी जाऊं लेकिन अभी तो इसमें red भी मिलाना है मुझे मुझे तो इसे ओरेंज बनाना है चलो अब मैं रेड लेती हूँ अब इसे इसमें मिला देती हूँ देखते हैं क्या होता है अरे वाँ अरे वाँ देखो देखो ना कैसे ओरेंज कलर बन गया ये तो ये तो ओरेंज जूस बन गया वाँ मिरिंडा बन गया ये तो मेरे मुँमें पानी आ रहा है मन कर रहा है मैं पी जाओ इसे हम सच में ये तो ओरेंज जूस लग रहा है ये तो मेरे मुँमें भी पानी आ गया चलो चिक्की अब तुम हारी बारी ये मैंने कौन सा कलर बनाया था हाँ रेड प्लस वाइट इस उगल टो पिंक बनाया था अब मैं इसमें बनाऊंगी पहले मैं लूँगी रेड अब इसे पानी में मिलाऊंगी तेखना क्या बनेगा देखो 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 वाव ये देखो कितना प्यारा बन गया न अरे चिक्की ये तो वाटरमेलन जूस लग रहा है ये क्या हो रहा है ये साइंस एक्सपेरिमेंट हो रहा है कि हमारे मुँ में पानी बुलाया जा रहा है एक तो एतनी तेज प्यास लगी है उपर से ये वाटरमेलन जूस की तरह लग रहा है अब मैं मिलाओंगी वाइट कलर, देखना अब क्या होगा, ये देखो कैसे मिक्स हो रहा है इसमें, ये देखो कैसे कलर चेंज हो रहा है, वाउ, ये तो स्ट्रॉबेरी फ्लेवर बन गया, कितने सुन्दर लग रहे हैं न सारे कलर्स, एक साथ, हाँ, मैं, अब मैं बनाओ, हा हाँ, मैंने बनाया था, ब्लैक प्लस रेड, इसको एड़ तो मैरून कलर, अब मैं यहां बनाओंगी, ये लिए मैंने ब्लैक कलर, अब मैं इसे पानी में मिलाओंगी, देखना, देखो, अरे, ये मेरा पानी कैसा ब्लैक कलर का हो गया, ये तो कोई भी जूस की तरह नहीं लग रहा है, कोई बात नहीं, अब मैं इसमें रेड मिलाओंगी, फिर देखना, ये लिए मैंने रेड कलर, और इसको मिलाया पानी के अंदर, ये देखो, देखो कितना सुंदर बन गया मेरा कोका कोला, वा स्वीटी, तेरा कलर भी बहुत अच्छा लग रहा है, ये तो बि इंकी बेटा आप तुम्हारे बारी, मैंने तो ग्रीन प्लस येलो इसको पैरट कलर बनाया था, अब मैं यहां बनाओंगी, ये लिए मैंने ग्रीन कलर, अब मैं इसे पानी में मिलाओंगी, देखना क्या होगा, देखो, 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 वाउ, ये देखो कितना अरे तुम्हारा तो सेम टू सेम रोहन के जैसा बन गया अरे नहीं नहीं अभी तो मैं उसमें यलो भी मिलाओंगी फिर देखना ये लिया मैंने यलो कलर और ये डाला पानी के अंदर अब देखना देखो देखो कैसे कलर चेंज हो रहा है देखो देखो मेरा कितना सुन्दर पैरेट कलर बन के तयार हो गया अब बताओ मेरा और रोहन का कलर सेम है क्या अरे नहीं नहीं दोनों डिफरेंट कलर है मैं अब हम इन कलर्ज का क्या करें बेटा अब स्टार्ट होगा हमारा एक्स्पेरिमेंट ये देखो ये सोडियम क्लूराइड है जब हम इसे कलर्फुल वाटर में डालेंगे तब इसका केमिकल रेक्सन क्या होगा वो हम देखेंगे बच्चों कोई भी केमिकल अकेले युज नहीं करना बड़ों का साथ होना बहुत जरूरी है चलो विक्की, पहले तुम एक चम्मा सोडियम क्लोराइट अपने जार में डालो ओके मैम, देखना इसका क्या रियेक्शन होगा मैम, मैं डाल रहा हूँ, हाँ बेटा डालो, देखना वाओ, जाग बन गे इसमें तो, कितना मज़ा रहे, देखो देखो अरे वाँ, मुझे भी करना है ये लिया और इसमें डाल दिया वाँ, मज़ा गया मुझे दो, मुझे दो, मैं भी करूँगी मैं थोड़ा ज़्यादा ही ले लेती हूँ ये मैंने लिया और मैंने इसमें डाल दिया वाव अरे सुनो सुनो इसमें से तो आवाज भी आ रही है अरे जब ये पिंक कलर में जाएगा तो और भी अच्छा लगेगा ये लिया और ये डाल दिया वाव मैं भी डाल के देखती हूँ, कैसा लग रहा है, ये मैंने डाल दिया, अरे वा, क्या बात है, वा, मज़ा है अग्यास तो, देखना, मैं डालूंगी तो कितना अच्छा लगेगा, देखो देखो, वा, क्या बात है, वा, मज़ा अग्यास तो हलो फ्रेंज दिल्ले वाली बाद भी में आप सभी का स्वागत है दोस्तों पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि बच्चों ने साइंस का एक्सपेरिमेंट किया था तो आएए देखते हैं आगे क्या होता है आज से तो मज़ा आया एक्सपेरमेंट करके येस मैम बहुत मज़ा आया तो आज हम उससे भी ज़द्ध मज़दार चीज करने वाले हैं क्या उससे भी ज़द्ध मज़दार चीज अरे विक्की मुझे तो लगता है मैम अपनी यादास्थ खो बैठी है पढ़ाई लिखाई छोड़ कर बस मज़ेदार चीज कराई जा रही है अरे चुपकर नहीं तो मैम सुन लेंगी तो उन्हें याद आ जाएगा कि पढ़ाना भी है मैम अब हम इन कलर्स का क्या करेंगे आज हम फ्रीजिंग सिखेंगे लिक्विट को सॉलिड में कैसे बदलते हैं वो सिखेंगे आज हम क्या हमारा ये लिक्विट सॉलिड बन जाएगा वो कैसे वो ऐसे ये रहा आईस ट्रे आईस ट्रे लेकिन हम इसका क्या करेंगे मैम बच्चों तुम सब अपना अपना कलर इस ice tray में भर दो फिर मैं उसे freezer में डाल दोंगी फिर देखना कैसे ये colors ice बन जाएंगे क्या ये सारे colors ice बन जाएंगे हाँ ये लो इस स्रेंच के मदद से तुम सब अपने colors इस ice tray में डालो वाव ये तो बहुत ही मज़दार काम है तो चलो विक्की तुम स्टार्ट करो पहले मैं ये स्रेश में भढ़ लेता हूँ बहुत मज़ाने वाला है आज अब मैं इसमें डाल देता हूँ वाव ये जब आईस बन जाएगा तो कितना सुन्दर लगेगा न अब मैं भर लेता हूँ मैं यहाँ डाल देता हूँ वाव कितना सुन्दर लगेगा मेरा ग्रीन कलर का आईस अब मैं भरूंगे अपना मिरिंदा वाला आईस मैं यहाँ डाल देती हूँ अपना मिरिंदा आईस अब मेरी बादी मैं यहाँ डाल देती हूँ वाउ अब मैं भर लेती हूँ यहां डाल देती हूँ ऐसा लग रहा है मैं injection लगा रही हूँ अब मैं भर लेती हूँ और मैं यहां डाल देती हूँ बहुत प्यारा लगेगा और फिर बच्चे आइस ट्रे में सारे colors डाल देते हैं चलो अब मैं इसे freeze में रख देती हूँ और इसे मैं यहां freezer में रख देती हूँ अब यह थोड़ी ही देर में ice बन जाएगा मैं हमने तो इसमें भी भर दिया अच्छा लाओ इसे भी रख देती हूँ freeze में अरे जब सारे colors ice बन जाएंगे बल्ले बल्ले कौन बल्ले बल्ले कर रहा है मैम रोहन वो इसलिए खुश है कि आज पढ़ाई नहीं करनी है अच्छा रोहन जब तक बर्फ जम रही है तब तक चलो तुम मुझे ABCD सुना दो क्या ABCD अरे ये क्या हो गया मैम की आदास्त अचानक वापस कैसे आ गया बहुत पढ़ाई से बच रहा था ये रोहन सुना नहीं तुमने चलो ABCD सुनाओ मैम ABCD और सुनाओ और सब ठीक है मैम रोहन मैं देख रही हूँ पढ़ाई में तुम्हारा मन नहीं लग रहा है बस बाते बढ़ाना जानते हो तुम मुर्गा बना दूगी सोच ले न मैम मुझे मटन अच्छा लगता है मैम जब भी आप मुर्गा का नाम लेती हो मेरे मुँ में पानी आ जाता है अरे शुप शुप बोलो आज मंगलवार है क्या तुम लोगोंने चिकन मटन लगा रखा है ये बच्छी बेना बहुत बाते करने लगे हैं आज कर और फिर कुछ समय बाद कलरफुल आईस तैयार हो जाती है मैम हमारा लिक्विट सॉलिट कब बनेगा अरे हाँ मैं तो भूली गए थी अब तो तुम्हारा कलरफुल लिक्विट आईस बन गया होगा मैं उसे फ्रिज में से निकाल कर लाती हूँ ये देखो बच्चों तुम्हारा कलरफुल आईस तैयार हो गया कितनो सुन्दर है ये और ये दूसरे ट्रे भी लो वाव मैम ये कितना प्यारा लग रहा है न क्या हम इसे छू सकते हैं हाँ हाँ अभी मैं इसे एक बाउल में निकालती हूँ फिर तुम सब इसे छू ले न ये लो बच्चों अपना कलरफुल आईस वाव ये तो आईस क्रीम लग रहा है मेरा तो मन कर रहे मैं से खा जाऊ ये भी लो अरे वाव मजा हग्यास तो इसे देखकर अरे वाव हाई चुकर देखकर कितना ठंडा है कितना तो अच्छा लग रहे ने छूने में अच्छा बच्चों ये बताओ कि ये जो आईस है वो इस लिक्वेट में डूबएगा कि फ्लोट होगा मैं डूब जाएगा देखी कितना बड़ा बड़ा है अच्छा तो फिर डाल के देखो अरे हाँ पहले मैं अपना बुरू वाला डालता हूँ अरे कहां गया अरे ये तो फ्लोट कर रहे है हाँ एक और डाल के देखता हूँ अरे ये भी फ्लोट कर रहे है हाँ बेटा क्योंकि बर पानी से हलकी होती है इसलिए वो डूपती नहीं है अरे फिर तो मैं और डालूगा मैं जितना प्लोग कलर है मैं सब डाल दूंगा वाओ मैं भी डालूगा अपना ग्रीन कलर वाओ येलो और भी डालो वाओ कैसे फ्लोट हो रहा है देखो न कितना घ। हूबा से फ्लोट कर रहा है तो मैं मैं देखो टालूगे अपना प्लोट कर रहा है कितना उपको क् ago गणे चा टालूगा ना जूब झाल ही अपनता और मेरा उख ये अपनि यह designs यह क्ञाम रहा है में मागा ऒ्म झाल दालूगी हुए और में जोन कश्क्ना ऊनट रहा त्री एंड लास्ट फूर वाव अरे तेखो ना ऐसा लग रहा है कि हमारे लिए cold drink रखी हुई है हाँ यह orange juice है देखो कितना अच्छा लग रहा है मेरा तो मन कर रहा है मैं पी जाओ उसे अभी उठा के अरे देखो कैसे melt हो रहा है हाँ देखो ना मेरा तो एकदम छोटा हो गया देखो मेरा वाला कितना छोटा हो गया सब melt होता जा रहा है तो बच्चो देखा तुमने कैसे यह ice melt होकर वापस अपने liquid form में आ गया है हाँ मैं मैंने तो liquid को solid बनते हुए भी देख लिया और solid को liquid बनते हुए भी देख लिया और बच्चो जब तुम इसे गरम करोगे तब यह gas की रूप में बदल जाएगा तो इसे ही कहते हैं three states of matter solid, liquid और gas वाउ मैं आपने तो बहुत अच्छे से समझा दिया अब तो मैं कभी नहीं भूलूँगा हाँ बेटा और वाई वाई एक्जाम वाले दिन तुमने जो एक्जामपल दिया था solid, liquid और gas का वो भी मैं कभी नहीं भूलूँगी मैं मुझे एक question पूछना है हाँ बेटा पूछो मैं अगर हम सारे colors को मिला देंगे तो फिर कौन सा color बनेगा हाँ ये तो मुझे भी नहीं पता मुझे लगता है multi color बन जाएगा ऐसा करो तुम लोग ये भी करके देखी लो हाँ चलो सारे colors को इसमें मिलाते हैं पहले मैं blue निकालता हूँ yellow टाल दिया इसमें अब मैं green color मिलाता हूँ टाल दिया मैंने green color अरे कुछ तो change लग रहा है अब मैं orange लेती हूँ और इसमें डाल देती हूँ पता नहीं कौन सा color बनेगा अब मैं pink color लेती हूँ अरे कितना गंदा बन रहा है हे भगवान ये तो कीचर जैसा color बन रहा है रुको मैं अपना मिलाती हूँ फिर देखना कुछ तो change होगा कहाँ change हुआ छी छी ये तो नाले जैसा color लग रहा है अरे रुको अभी मेरा color बाकी है देखना ये जाएगा तो कैसे color change हो जाएगा ये देखो हे भगवान ये तो हमने सारा गोड़ गोबर कर दिया ये तो गटर जैसा लग रहा है ये सारे colors अलग अलग ही अच्छे लग रहे थे अब इस बचे हुए sodium chloride को इस गटर में भी डाल ज़ते हैं देखते हैं क्या होता है ये देखो ये गटर और भी बदबुदार हो गया आज के लिए इतना ही अगले एपिसोड में क्या होगा ये जानने के लिए सब्सक्राइब किजे हमारा चैनल दिल्ली वाली बार्बी बाबाई क्या है